Welcome our YouTube channel GS with Ashu. Bihar pradhan shikshak के लिए अति संभावित प्रश्नों को देखने वाले हैं इस वीडियो में। इसमें सारे के सारे प्रश्न बहुत ही सिलेक्टेड दिए गए हैं, जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट आने की पूरी संभावना है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और किसी भी एक ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपना नाइट पद किस कारण से त्याग दिया? रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपना नाइट पद त्याग दिया जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण। Option number A. Jallianwala Bagh हत्याकांड पंजाब के अमृतसर में 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। अगला प्रश्न है, होम रूल आंदोलन के नेताओं ने होम रूल शब्द कहाँ के सदृश आंदोलन से ग्रहण किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। होम रूल शब्द ग्रहण किया गया था आयरलैंड से। अगला प्रश्न देखते हैं, वह लेखक कौन था जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता का प्रथम युद्ध कहा था? तो दोस्तों वह लेखक थे V D Savarkar, option number D. अगला प्रश्न है, बंगाल के अनुशीलन समिति के संस्थापक कौन थे? बंगाल में अनुशीलन समिति के संस्थापक थे Prathama Mitra, option number A. अगला प्रश्न है, इंडियन नेशनल यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट। अगला प्रश्न है, इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया 1901 का लेखक कौन था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया के लेखक थे R C Dutt, option number A, यानी कि रमेश चंद्र दत्त। अगला प्रश्न देखते हैं, किसने प्रथम अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? प्रथम अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी लाला लाजपत राय ने। लाला लाजपत राय ने वर्ष 1920 में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, हिंदू कॉलेज कोलकाता के संस्थापक कौन थे? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हिंदू कॉलेज कोलकाता के संस्थापक थे Raja Rammohan Roy, option number A. अगला प्रश्न देखते हैं, महात्मा गांधी ने अपनी सत्याग्रह की तकनीक का प्रथम प्रयोग कहाँ पर किया था?
महात्मा गांधी ने अपनी सत्याग्रह की तकनीक का प्रथम प्रयोग किया था चंपारण बिहार में, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, भारत की पहली सूती कपड़े की मिल के संस्थापक कौन थे? भारत की पहली सूती कपड़े मिल के संस्थापक थे कावसजी नानाजी दाभार। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्ष 1946 में भारतीय नौसेना के नाविकों ने कहाँ विद्रोह किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वर्ष 1946 में भारतीय नौसेना के नाविकों ने विद्रोह किया था बम्बई में। अगला प्रश्न है, किस आयोग ने भारत के लिए अकाल संहिता की दरखास्त की थी? भारत के लिए अकाल संहिता की दरखास्त की गई थी स्ट्रेची आयोग के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्ष 1940 के अगस्त प्रस्ताव में क्या प्रस्ताव रखा गया था? वर्ष 1940 के अगस्त प्रस्ताव में प्रस्ताव रखा गया था डोमिनियन स्टेट का। अगला प्रश्न है, अंग्रेजी भाषा को शिक्षा का माध्यम किसने बनाया? अंग्रेजी भाषा को शिक्षा का माध्यम बनाया लॉर्ड मैकाले ने 1838 को। अगला प्रश्न है, वर्ष 1946 में अंतरिम सरकार का नेतृत्व किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वर्ष 1946 में अंतरिम सरकार का नेतृत्व किया था जवाहरलाल नेहरू ने, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, इंडियन एसोसिएशन ने किसका गठन करके राष्ट्रीय चेतना बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की? आंसर हो जाएगा option number C, Indian National Conference का। अगला प्रश्न देखते हैं, राजा राममोहन राय संस्थापक थे। राजा राममोहन संस्थापक थे संवाद कौमुदी के। अगला प्रश्न है, सत्यशोधक समाज के संस्थापक कौन थे? सत्यशोधक समाज के संस्थापक थे ज्योतिबा फुले। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश शासनकाल में किस कानून के अंतर्गत लोगों की बिना उचित सुनवाई के बंदी बनाने की अनुमति थी? तो दोस्तों वह कानून था रोलेट एक्ट। अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया था सिद्धू और कान्हू ने। अगला प्रश्न है, अभि अभिज्ञान शाकुंतलम का लेखक कौन था? अभिज्ञान शाकुंतलम का लेखक था कालिदास। अगला प्रश्न है, तृतीय बौद्ध परिषद को बुलाया गया।
तृतीय बौद्ध परिषद को बुलाया गया था अशोक के द्वारा। अगला प्रश्न है, संगम काल में तमिल में महाभारत किसने लिखी थी? संगम काल में तमिल में महाभारत लिखी गई थी कंबन के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, जिस दिल्ली सुल्तान ने एक कृषि विकास के मंत्रालय की स्थापना की थी वह था? तो दोस्तों वह था Mohammad bin Tughlaq, option number B. अगला प्रश्न है, विजयनगर के जिस सम्राट ने तेलुगु और संस्कृत साहित्य में सर्वाधिक योगदान दिया वह था? तो दोस्तों वह था Krishnadev Raya, option number C. अगला प्रश्न देखते हैं, तारीख ए मुबारक शाही का लेखक याह्या सरहिंदी निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सैयद के शासनकाल में। अगला प्रश्न देखते हैं, औरंगजेब के काल में जिन सतनामियों ने बगावत कर नरमोल शहर को दखल कर लिया था वह थे? तो दोस्तों वह थे रविदास के अनुयायी। अगला प्रश्न है, अकबर के दरबार में कौन सा सुप्रसिद्ध चित्रकार था? अकबर के दरबार में जो सुप्रसिद्ध चित्रकार था वह था Abdul Samad, option number A. अगला प्रश्न है, बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी सर विलियम जोन्स ने। अगला प्रश्न है, अठारह सौ पचासी ईस्वी में पूना की प्रसिद्ध फर्ग्यूसन कॉलेज शुरू करने वाले कौन थे? आंसर है option number C, Deccan education society. अगला प्रश्न है, बहिष्कृत भारत जर्नल किसने शुरू किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बहिष्कृत भारत जर्नल शुरू किया गया था बी आर अंबेडकर के द्वारा। अगला प्रश्न है, बौद्ध शब्दावली में धर्मचक्र परिवर्तन से क्या निर्देशित होता है? बौद्ध शब्दावली में धर्मचक्र परिवर्तन से निर्देशित होता है बुद्ध का प्रथम उपदेश से। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक मूर्ति शिल्प मौर्य काल का नहीं है? जो एक मूर्ति शिल्प मौर्य काल का नहीं है वह है मथुरा से प्राप्त खड़ी बुद्ध मूर्ति। अगला प्रश्न देखते हैं, स्थापत्य कला में गुंबज को आधार प्रदान करने के लिए सबसे पहले भित्ति मेहराब प्रणाली का प्रयोग किया गया था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, स्थापत्य कला में गुंबज को आधार प्रदान करने के लिए सबसे पहले भित्ति मेहराब प्रणाली का प्रयोग किया गया था अलाई दरवाजा में। अगला प्रश्न देखते हैं, समुद्रगुप्त के विजयों का उल्लेख किसमें मिलता है? समुद्रगुप्त के विजयों का उल्लेख मिलता है इलाहाबाद अभिलेख में। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के निम्न में से किस जिले से होकर भारतीय मानक समय रेखा गुजरती है? तो दोस्तों वह जिला है बिलासपुर। अगला प्रश्न है, भाखड़ा बांध किस नदी पर स्थित है? भाखड़ा बांध स्थित है सतलज नदी पर। अगला प्रश्न है, कोसी मैदान की समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितनी है? कोसी मैदान की समुद्र तल से औसत ऊंचाई है 260 मीटर। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? कर्क रेखा गुजरती है झारखंड से। अगला प्रश्न देखते हैं, लमडिंग किस राज्य में स्थित है? लामडिंग स्थित है असम में। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में समुद्री अपरदन सर्वाधिक होता है? समुद्री अपरदन सर्वाधिक होता है केरल राज्य में। अगला प्रश्न है, भारत की हिमानी झील कौन सी है? भारत की हिमानी झील है वुलर झील, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला प्रश्न है, दंडकारण्य में सर्वाधिक वर्षा किससे होती है? दंडकारण्य में सर्वाधिक वर्षा होती है ग्रीष्मकालीन चक्रवात से। अगला प्रश्न है, निचले गंगा डेल्टा में मिलने वाले सूक्ष्म विदर क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों यह कहलाते हैं खोल। अगला प्रश्न है, कौन सी नदी गुजरात की आशा कहलाती है? गुजरात की आशा कहलाती है वह नदी है साबरमती नदी। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा नदी तंत्र सर्वाधिक पुराना है? सर्वाधिक पुराना नदी तंत्र है इंडो बर्मा। अगला प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक क्षमता वाला तेल शोधक कारखाना कौन सा है? भारत का सर्वाधिक क्षमता वाला तेल शोधक कारखाना है कोयली, जो कि गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा राजमार्ग जो जबलपुर से होकर गुजरता है उसकी संख्या कौन सी है? तो दोस्तों उसकी संख्या है एन एच सात। अगला प्रश्न है, कावेरी नदी की कुल लंबाई कितनी है? कावेरी नदी की कुल लंबाई है 810 किलोमीटर। अगला प्रश्न है, सोन, नर्मदा तथा महानदी नदियों का उत्पत्ति स्थल अमरकंटक कहाँ स्थित है? अमरकंटक स्थित है मैकाल श्रेणी में, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के सदस्यों संविधान सभा के सदस्यों को प्रांतीय सभाओं द्वारा निर्वाचित किया गया था, ऑप्शन नंबर ए। अगला और अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा यह निर्धारित करता है कि भारतीय संविधान संघीय है? भारतीय संविधान संघीय है यह निर्धारित करता है केंद्र पर अपशिष्ट अधिकारों को निहित। Option number D.